नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Aam Admi Party की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही है। मनीष सिसोदिया के बाद अब अगला नंबर Raghav Chadha का है। ये हम नहीं बल्कि दिल्ली के मुख्यमंत्री खुद Arvind Kejriwal कह रहे हैं। Arvind Kejriwal को अब Raghav Chadha की गिरफ्तारी का डर सता रहा है, जिसको लेकर उन्होंने एक बड़ा दावा किया है। दरअसल उन्होंने Twitter पर एक ट्वीट किया है और ट्वीट करके क्या कुछ लिखा है जरा वो सबसे पहले आपको बताते हैं। उन्होंने Twitter पर लिखा है कि जब से Raghav Chadha को Gujarat का सह प्रभारी नियुक्त किया गया है और उन्होंने Gujarat में चुनाव प्रचार के लिए जाना चालू किया है, अब सुन रहे हैं कि Raghav Chadha को भी ये लोग गिरफ्तार करेंगे, किस केस में करेंगे और क्या आरोप होंगे ये अभी ये लोग बना रहे हैं। तो Arvind Kejriwal का ये ट्वीट, जिस ट्वीट से वो दावा कर रहे हैं कि अब अगला नंबर Raghav Chadha का है, पर क्यों बेचैनी Arvind Kejriwal के अंदर छाई है, इस बड़ी जानकारी के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Arvind Kejriwal कह रहे हैं कि अब अगला नंबर Raghav Chadha का है।
देखिए, ये हिंदुस्तान की राजनीति का Natwar Lal, he is a pathological liar. भाई किसने बता दिया तुमको, कहां से आ गई खबर, कैसे तुम ये दावा कर रहे हो? कुछ दिन पहले कह रहे थे कि भाई मनीष सिसोदिया जेल के अंदर जाएगा पंजाब इलेक्शन के पहले, तो इसका मतलब है कि ये अपनी काली करतूतों के बारे में अच्छी तरह से इसको मालूम है। उसको ये भी मालूम है कि कहाँ कहाँ घोटाला हुआ है, कौन-कौन लोग उसमें शामिल हैं, और जब भी इसको ये खबर या भनक मिलती है कि फला फला केस में कोई एजेंसी कोई काम कर रही है, पूछताछ कर रही है या फिर कोई जांच शुरू हुई है, तो ये पहले ही चिल्लाना शुरू कर देता है कि भाई अब गिरफ्तारी होगी, गिरफ्तारी होगी, गिरफ्तारी होगी। भाई Raghav Chadha ने अगर शराब घोटाले में उसकी पॉलिसी बनाने में या फिर पॉलिसी के इंप्लीमेंटेशन में जरा सा भी कोई रोल अगर Raghav Chadha का है तो उसको तो जेल जाना ही चाहिए। और ये बात दो तीन वजहों से Kejriwal ये कह रहे हैं। ये व्यक्ति किसी भी तरीके से खबरों में रहना चाहता है, ये इसकी पुरानी बीमारी है, लत है। अगर ये खबरों में, न्यूज़ में ना रहे, इसका चेहरा ना चमके, अच्छे रीजन से या गलत रीजन की वजह से, किसी भी तरीके से अगर ये मीडिया में नज़र नहीं आएगा, इसका खाना नहीं पचता है, इसलिए ये तमाशा करता है कि भाई ये हो गया। अब तीन वजह मैं निकाल रहा हूं कि भाई किस वजह से उसने ये दावा किया। पहली चीज़ ये कि पिछले दो दिन से कोर्ट के अंदर जिस हिसाब से जो स्पेशल कोर्ट के जो जज साहब हैं, जज नागपाल, उनके तरफ से सुनवाई के दौरान जो दो तीन बयान दिए गए हैं वो ईडी के केस में जो समीर महेंद्रू की, की गिरफ्तारी हुई और उसको चौदह दिन के लिए जो हिरासत में भेजा गया, तो वो जज नागपाल ही है। और सीबीआई के केस में यही जज नागपाल ही है जिन्होंने इनके खासम खास विजय नायर को, Kejriwal के चेले को पाँच दिन की हिरासत सीबीआई में दी। और वो क्या कह रहे हैं, दोनों ही सुनवाई के दौरान उन्होंने कहा कि it is very important to find out who made the policy and who were responsible for the execution of this new excise policy, क्योंकि उनको प्राइमा फेसी ये साफ साफ लग रहा है कि घोटाला हुआ है, लोगों ने यहाँ पे गलतियां की हैं, पैसे की लूट मची है, और इसलिए Kejriwal इस बात के लिए डर रहा है, क्योंकि ये खबर भी आ रही है कि ये जो न्यू एक्साइज पॉलिसी बनाई गई, पैसा कहां से कहां जाएगा, हेरा फेरी, क्योंकि ये बताया जाता है कि बड़ा अकलमंद है, ये सीए भी है और ये पैसे की हेरा फेरी का मास्टर है ये Raghav Chadha. अब जिन लोगों को पकड़ा गया है, क्या उन्होंने नाम बता दिया और पूछताछ के दौरान कहीं ऐसे इसको भनक लगी हो कि Raghav Chadha का नाम आ गया, इसलिए कहीं ये पहले से ही तो नहीं बिगुल बजा रहा है कि अब उसकी बारी है, अगर वो गिरफ्तार हो जाएगा तो ये फिर ये वो बात को कह पाएंगे कि देखिए हमने तो पहले ही कहा था। दरअसल ये जो शराब घोटाले का जो इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, इसमें सारे Kejriwal की पोल पट्टी, ये अपने आप को जो कट्टर ईमानदार बताने की जो काम करता है, उस वजह से इसकी पूरी पोल पट्टी खुल रही है। क्योंकि ये जो समीर महेंद्रू और विजय नायर जो पकड़ा गया है, इनके रिश्ते Kejriwal से बड़े ही घनिष्ठतम रहे हैं। विजय नायर तो Kejriwal क्या कपड़ा पहनेगा, क्या मेकअप करेगा, क्या लाइन बोलेगा, कैसे शूट होगा, वीडियो कैसे बनेगा, पोस्टर कैसा होगा, पोस्टर कहाँ लगेगा, ये तमाम डिसीजन Kejriwal के लिए, Kejriwal के प्रचार प्रसार की जो सामग्री तैयार होती है, उसका अकेला डिसीजन मेकर जो है विजय नायर है। और ये व्यक्ति पैसे की उगाही कर रहा है, ये सीबीआई और ईडी कह रही है। समीर महेंद्रू ये Kejriwal का सगा है, ये भी पैसे लेकर, और ये दोनों के रिश्ते Raghav Chadha से बड़े क्लोज हैं और Raghav Chadha वो पैसे की, पैसे का मैनेजमेंट करता है, ये सारे लोग Aam Admi Party के लोग ही बताते हैं। तो ऐसे में आपका जो ख्याल है या आपको जो, जो कह सकते हैं ना कि जो इमेजिनेशन हो रहा है कि आगे Raghav Chadha भी गिरफ्तार हो सकते हैं, अगर सीबीआई को, ईडी को Raghav Chadha के खिलाफ कोई सबूत इस तरह का मिलता है, इस तरह का बयान अगर तमाम आरोपी दे रहे हैं, तो इसका मतलब साफ है कि ये जो इच्छा है, ये जो प्रोपेगेंडा करने के लिहाज से ये जो बयान दिया गया है, ये सच साबित होगा।
लेकिन ये पूरे वाकया को ये लोग Gujarat चुनाव को को लेकर जोड़ के देख रहे हैं। Arvind Kejriwal के ट्वीट के बाद Raghav Chadha ने भी रीट्वीट किया है, वो भी जरा अपने दर्शकों को बता देते हैं। Raghav Chadha ने Arvind Kejriwal के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा कि Gujarat बदलाव मांग रहा है और हर दिन Aam Admi Party के बढ़ते कदम देख भाजपा की नींद उड़ गई है। हम भगत सिंह के अनुयायी हैं, न तुम्हारी जेल की दीवारों से डरते हैं न फांसी के फंदों से। तो वो सफाई दे रहे हैं कि Gujarat में हम विकास करना चाहते हैं, Gujarat का जिक्र किया जा रहा है। क्या नरेंद्र मोदी Gujarat पहुंचे तो यहाँ माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, जितना बड़ा फ्रॉड Kejriwal है उसके चट्टे बट्टे उससे भी आगे हैं। हमें तो लगा कि भाई अब तो वो जुमला बदल गया, अभी कह रहे हैं कि भाई भगत सिंह के अनुयायी हैं। भाई पहले तो तुम कहते थे कि हम भगत सिंह की औलाद हैं, अब अनुयायी बन गए हो, कुछ दिन के बाद कुछ और करोगे, लेकिन भगत सिंह का नाम इस तरह से बदनाम मत करो। तुम लोगों के हाथ भ्रष्टाचार में सने हुए हैं। भगत सिंह शराब की दुकान नहीं लगाते थे हिंदुस्तान में, भगत सिंह इस तरह की चोरी नहीं किया करते थे, भगत सिंह झूठ नहीं बोला करते थे, भगत सिंह झूठे आरोप नहीं लगाते थे, भगत सिंह माफी नहीं मांगा करते थे। ये Kejriwal और इसका जो पूरा जो मंडली है, ये तो आरोप लगा करके पैर पकड़ के माफी मांगने का काम करता है। तो खैर, अब Gujarat की बात आपने कह दी, तो अभी एक ताज़ा खबर आई है। एक ऑटो वाले की कहानी आपने सुनी होगी कि जिसको लेकर के ये इतना तमाशा किया, ऑटो में जा रहा है कि सिक्योरिटी नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए। बहुत अच्छी बात है। और उसके घर गए, तस्वीर उस्वीर सारा फोटो वोटो सब हुआ, पूरा ड्रामा किया गया। प्रधानमंत्री मोदी Gujarat में है, तो आज मीडिया वालों ने देखा कि वही ऑटो वाला जिसने Arvind Kejriwal को अपने घर तथाकथित इनवाइट किया था, वो मोदी जी की रैली में नजर आ रहा है। मीडिया वाले सब पकड़ लिए, भाई विक्रम दत्तानी तुम तो Kejriwal को घर बुला रहे थे, या Kejriwal तो ये दावा कर रहा है कि बिल्कुल सारे लोग आ रहे हैं, भाई क्या हुआ, तुम बीजेपी में क्यों आ गए मोदी के? तो उसने कहा कि देखिए, हम तो बचपन से, हमारा, मैं क्या, मेरा पूरा खानदान भारतीय जनता पार्टी को वोट देता आया है, हम भाजपा के ही आदमी, दूसरे पार्टी को मैं नहीं जानता। तो उससे पूछा गया कि भाई ये बताओ कि भाई ये तुमने इनवाइट फिर क्यों किया Kejriwal को? बोला मैंने इनवाइट नहीं किया, मुझे तो Aam Admi Party से जुड़े हुए जो ऑटो यूनियन के लोग हैं उन्होंने कहा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाना है, मैं चला गया। मुझे कहा गया कि भाई प्रेस कॉन्फ्रेंस में तुमको माइक दिया जाएगा, तुम ये कहोगे कि मैं गरीब ऑटो वाला हूँ। वो जैसे वो आता है ना वो टीवी पे वो दवाइयों के प्रचार कि मैं तो गरीब आदमी हूँ, ये था वो था वो था ऐसे वैसे, तो उसको कहा गया रटा रटाया डायलॉग दे देना कि आप हमारे घर खाने आओगे।
तो Kejriwal कहेंगे हाँ हाँ मैं आऊंगा। तो ये बता रहा है कि Aam Admi Party के लोगों ने ही मुझे कहा कि वहां पे जाना है। प्रेस के साथ कुछ ऑटो वाले, यूनियन वाले भी गए। अब देखिए ये तमाशा जिस तरह से दिल्ली में वो होता क्या है कि जो ऑटो का संगठन है तो कई सारे यूनियंस होते हैं, इसमें ये दो तीन यूनियन के लीडर्स को पकड़ लेता है, उनको पैसे दे देता है। भाई उनको पैसे दे दिया, वो पैसे लेकर के यूनियन के लोग छोटे-छोटे जो यूनियन, जो ड्राइवर्स होते हैं, ये होते हैं, उनके साथ काम करता है, पीछे पोस्टर लग जाएगा। जैसे दिल्ली में पोस्टर्स लगता था, ऑटो वाले फ्री में लगाते थे। क्यों? क्योंकि यूनियन के जो टॉप लीडर्स होते थे उनको ये पैसे दे देता था, उनको वो घूस दे करके, उनको ब्राइब कर करके वो कि एक माहौल बन जाए। ऑटो से प्रचार प्रसार इस तरीके का हो जाता है कि भाई वो हर जगह आप वो शहर में घूमता है तो ऐसा लगता है भाई Kejriwal का माहौल बन गया। बहुत शातिर व्यक्ति है ये। तो वो ऑटो वाले ने बताया कि मैंने तो कभी बोला ही नहीं, ये तो Aam Admi Party के द्वारा पूरा प्रायोजित था, हमें कहा गया, मैं कर दिया, जबकि मैंने उनको कहा भी मैं हम तो बीजेपी के समर्थक हैं, बीजेपी के वोटर हैं। तो बोला भाई वोट किसको दोगे? बोला कि मैं कभी बीजेपी के अलावा मैं कभी किसी को वोट दिया नहीं, तो इसे भी नहीं दूंगा। तो ये तमाशा Kejriwal का, ये देखिए जो होते हैं नाटक करने वाले लोग, ये ड्रामा करने वाले, ये पॉलिटिशियन नहीं, ये जो है ये ड्रामेबाज व्यक्ति है, पैथोलॉजिकल लायर है। दूसरा इसने कांड किया, एक सफाई वाले को बुला लिया दिल्ली, चार्टर्ड प्लेन में, साथ में खाना वाना सब कुछ कर रहा है। अब ये उल्टा उसका असर हो रहा है। दिल्ली में जो सफाई कर्मचारी हैं वो ये बोल रहे हैं कि भाई Gujarat वाले को तो बुला लिए, दिल्ली वाले ने क्या गलती की जो दिल्ली वाले किसी सफाई कर्मचारी को तुमने नहीं बुलाया। तो आप देखिए, ज़्यादा चतुर, ज़्यादा चालाकी, ज़्यादा जो कनिंगनेस है वो कभी-कभी उल्टा पड़ जाता है। और मुझे लगता है कि आज जो इसने दावा किया कि भाई Raghav Chadha जेल जा सकते हैं, तो इनकी इच्छा पूरी कर देनी चाहिए, है ना? क्योंकि ये जो जो ये कहते हैं, जो जो दावा करते हैं, वो पूरा करना बहुत ज़रूरी है। और जब तक आप इस तरीके से आप इसके ख्वाहिशों को पूरा नहीं करेंगे, तब तक ये इस तरीके से तमाशा करता रहेगा।
जी धन्यवाद अपडेट के लिए। तो इससे पहले वैसे Arvind Kejriwal ने Satyendar Jain को लेकर भी कुछ ऐसे ही दावे किए थे। Satyendar Jain जेल के अंदर है, मनीष सिसोदिया को लेकर भी उन्होंने भविष्यवाणी की, मनीष सिसोदिया पर भी शराब नीति को लेकर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है और अब अब एक नया नाम Raghav Chadha का सामने आया है, जिसको लेकर अब वो दावा कर रहे हैं कि अब अगला नंबर Raghav Chadha का हो सकता है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.